नमस्कार, मैं डॉक्टर vipin Bansal, vastu consultant. Dhanteras और दीपावली की आपको हार्दिक शुभकामनाएं। दीपावली के समय हर व्यक्ति अपने घर से बाजार में शॉपिंग करने के लिए जाता है और अपने घर को सजाता है, अपने घर की साफ सफाई भी करते हैं और अपने घर को सजाने के लिए बहुत सारी आइटम ऐसी लेकर आते हैं जो कुछ आइटम अच्छी हो जाती है घर के अंदर और कुछ आइटम गलत हो जाती है। जाने अनजाने में ऐसी गलती कभी भी नहीं करनी चाहिए। सबसे ज़्यादा गलती कहाँ किस प्रकार की देखने को मिलती है? जब मैं साइट विजिट पर जाता हूँ तो मेरे को वहाँ पर मेन एंट्रेंस पर देखने को क्या मिलता है, आप इमेज को देखकर अच्छे तरीके से समझ गए होंगे कि मेन एंट्रेंस पर या हर रूम की चौखट के बीच में लक्ष्मी जी के चरण पादुका लगाए हुए होते हैं और उनके बीच में क्या होता है, स्वास्तिक। ये स्वास्तिक बना हुआ होता है। स्वास्तिक कभी भी पैरों में नहीं आना चाहिए। हम जाने अनजाने में गलती तो कर देते हैं, लेकिन ऐसी गलती इस दिवाली बिल्कुल भी नहीं करेंगे। आप जब बाजार से लक्ष्मी जी के चरण पादुका लेके आएँ तो उसके बीच में स्वास्तिक नहीं होना चाहिए। आप जब लक्ष्मी जी के चरण पादुका लेके आएंगे तो वो लक्ष्मी जी के चरण पादुका इस प्रकार से प्लेन होने चाहिए। ऐसे चरण पादुका हमेशा ही अच्छे रहते हैं, घर के अंदर माँ लक्ष्मी आ जाती है। आप ऐसे लक्ष्मी जी के चरण पादुका आप अपने घर के हर चौखट पर लगा सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना है कभी भी लक्ष्मी जी के चरण पादुका टॉयलेट के दरवाजे के आगे नहीं लगाना चाहिए। कुछ जगह देखने में आता है कि टॉयलेट के दरवाजे के आगे भी लक्ष्मी जी के चरण पादुका लगा देते हैं और उसके अंदर स्वास्तिक बना हुआ होता है। जब उनको कहते हैं जी ये आपने क्या गलती की हुई है, बाथरूम के दरवाजे के आगे आपने लक्ष्मी जी के चरण पादुका लगाए हुए हैं और इसमें स्वास्तिक बना हुआ है, फिर क्या कहते हैं बंसल जी, ओहो हमने तो देखा नहीं, हमने ध्यान नहीं दिया और ये हमसे तो बड़ी गलती हो गई। वैसे तो पूजा पाठ बहुत बढ़िया करते हैं, सारी चीज़ें सुबह भी पूजा करते हैं, शाम को भी पूजा करते हैं, लेकिन इस तरह की गलती नहीं करनी चाहिए। इस दिवाली आप इस प्रकार की गलती बिल्कुल भी ना करें। अब दिवाली आ रही है तो आपने ध्यान रखना है अपने घर की जितनी भी ट्यूबलाइट है उनको अच्छे तरीके से साफ़ करना है। घर के अंदर रोशनी भरपूर होनी चाहिए। कुछ घर ऐसे देखने में आते हैं जिनके अंदर छोटी छोटी लाइट लगाए हुए होते हैं और घर के अंदर रोशनी भी बिल्कुल मिनिमम होती है, बहुत कम होती है। तो आपने इस दिवाली अपने घर को अच्छे तरीके से सजाना है।
घर के अंदर हर रूम के अंदर रोशनी भरपूर करनी है। वहाँ पर बड़ी ट्यूबलाइट लगाएं या बड़ा बल्ब लगाएं। ऐसा करने से आपके रूम के अंदर जब रोशनी प्लस होगी तो आपके घर के अंदर फीलिंग भी अच्छी आएगी। आप अपने एंट्रेंस को किस प्रकार से सजाएं देखिएगा। दीपावली के समय मेन एंट्रेंस को भी अच्छे तरीके से सजाया जाता है। वहाँ पर आम के पत्तों की तोरण लगाई जाती है, लक्ष्मी गणेश जी की तोरण लगाई जाती है, यानी जो लड़ी आती है उसको वहाँ पर मेन एंट्रेंस पर लगाया जाता है। फूलों की मालाएं भी मेन एंट्रेंस पर लगाई जाती है। ऐसे में आपने करना क्या है, आपका घर नॉर्थ फेसिंग है या ईस्ट फेसिंग है या वेस्ट फेसिंग है, वहाँ पर आप पीले रंग के फूल जैसे ये लगे हुए इस प्रकार से लगाकर अपने मेन गेट को अच्छे तरीके से सजा सकते हैं। यहाँ पर आम के पत्तों की तोरण भी लगा सकते हैं, लक्ष्मी गणेश जी भी यहाँ पर लगा सकते हैं। आपका घर दक्षिण मुखी है, साउथ की आपकी एंट्रेंस है, तो वहाँ पर आप अपने घर के मेन गेट को, मुख्य द्वार को लाल रंग के फूलों की माला से सजाएंगे तो उससे आपको फ़ायदा जरूर मिलेगा। आप अपने यहाँ पर ये दो काम जरूर करें। अब इसी के साथ मैं आपको एक खास बात और बताना चाहूँगा। आपने मार्केट का पैसा बहुत ज़्यादा देना है, चाहे वो आपके बैंक का पैसा है, चाहे आपने किसी से हाथ उधारा कर्ज के रूप में पैसा लिया हुआ है, लोन के रूप में पैसा लिया हुआ है और वो पैसा आपका उतरने में नहीं आ रहा, तो आपने करना क्या है, क्योंकि अब दीपावली आ रही है तो धनतेरस के दिन आपने अपने घर के साउथ ईस्ट जोन में 11 दिए जलाने हैं। आप वहाँ पर जो दिए जलाएंगे, तिल के तेल का दिया जलाएं या सरसों के तेल का दिया जलाएं या आप वहाँ पर देसी घी का दिए जलाएं। ऐसा करने से मेरा अपना मानना है कि आपका कर्ज उतरता चला जाएगा। आपको 11 दिए धनतेरस से लेकर दिवाली तक जलाने हैं। कंटिन्यू जब इन दियों को जलाएंगे तो उसका आपको फ़ायदा जरूर मिलेगा। जो कर्ज आपके सिर चढ़ा हुआ है, जो लोन आपसे नहीं उतर रहा, अगली दिवाली तक वो लोन आपका उतर जाएगा। वहाँ पर आप दिए जरूर लगाएं। दिए इस प्रकार से लगाएंगे तो उससे आपको फ़ायदा मिलेगा। ऐसे ही आप वहाँ पर दिए नहीं लगा सकते तो मोमबत्ती भी लगा सकते हैं। 11 मोमबत्ती आप वहाँ पर कंटिन्यू जलाएंगे तो उससे भी आपको फ़ायदा जरूर मिलेगा। आपका कर्ज उतरता चला जाएगा। साउथ ईस्ट जोन अग्नि तत्व का स्थान है और जब वहाँ पर अग्नि जलती है और कंटिन्यू जलती है तो वो आपको फ़ायदा देती है। किस चीज़ में फ़ायदा देती है? हेल्थ में फ़ायदा देती है, फाइनेंस में फ़ायदा देती है। आपके सिर कर्ज चढ़ा हुआ है, कर्ज उतरने में नहीं आ रहा, जब कंटिन्यू वहाँ पर 3 दिन अग्नि जलती है तो उसका फ़ायदा आपको ज़रूर मिलता है। आप ये छोटे छोटे उपाय और छोटी छोटी सावधानी अपने घर में ज़रूर करें। एक बात और ध्यान रखनी है आपने, आप अपने घर पर नई घड़ी लाकर लगाते हैं, वॉल क्लॉक लाकर लगाते हैं, तो उसमें भी हमेशा ध्यान रखना है, जो वॉल क्लॉक लेके आए वो आप राउंड लेके आए, गोल लेके आए, उसके अंदर जो नंबर्स लिखे होते हैं वो नंबर आपके बिल्कुल कंप्लीट क्लियर होने चाहिए, टेढ़े मेढ़े कटे फटे नहीं होने चाहिए। जैसे एक नंबर लिखा तो वो प्रॉपर 1 होना चाहिए, 2 लिखा तो 2 होना चाहिए, 3 लिखा है तो वो प्रॉपर 3 होना चाहिए। टेढ़े मेढ़े अक्षर वाली घड़ी आपने बिल्कुल भी लाकर नहीं लगानी है। मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि हर व्यक्ति मार्केट में जाता है, बाज़ार में जाता है और कुछ ना कुछ नया सामान खरीद कर घर के अंदर लाता है। तो आप मेरी ये वीडियो उनके साथ शेयर ज़रूर कीजिए। मेरे और मेरे परिवार की ओर से आपको और आपके परिवार को धनतेरस और दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्कार।